दोस्तों अगर आप भी सहारा इंडिया में पैसा जमा किये थे और आपने सहारा रिफंड पोर्टल पे पैसे वापसी के लिए ओन्लाइन आवेदन किया था और आपका 45 दिन से ज्यादा दिन हो चुका है तो आपको इस परकार से मेसेज आया होगा इस परकार से काफी सार लो और इसके बास से आवेदन केसी कैसे चेक करेंगे अगर आप इस तरह से मेसेज पाए हैं आपको मिला हुआ इस तरह से मेसेज अगर आपने आवेदन किया था तो इसका क्या मतलब है क्या हमारा फॉर्म रिजेक्ट हो गया हमारा प्रोसेस में है या क्या है साफ साफ लिखा details may kindly be checked by login into the portal CRCS अब यहाँ पर यह जो सब्द है मतलब some deficiencies इसका मतलब क्या हुआ तो इसका मतलब होगा कि कुछ कमिया deficiencies मतलब होता है खामिया होता है कमिया जिसों बोल सकते हैं अब सरकार तो यहाँ पर message बता दी लेकिन यहाँ पर यह नहीं बताई कि क्या कमिया है क्या problem है क्या आपने photo size ने लगाया document size अपलोड नहीं किये तो यहाँ पर इन्होंने बस ऐसे message कर दिया कि आपकी आवेदन में जो आपने claim किया था उसमें जो है कुछ कमिया पाई गई है इस message का मतलब यह हुआ और बोलागे कि details अगर आप देखना चाहते है तो kindly login करिए portal पे और आप details को check करिए तो हम जो है क्या करते हैं एक बार login करते है same इस खाता को जो मैंने आपको दिखाया यहाँ पर आप देख लिजी account number यहाँ ठीक है ना और इसको मैं login करता हूँ login करने के लिए आप आजाएंगे इस website पे जमा करता login आप इस पे click करेंगे यहाँ पे अधार का चार number लिखेंगे अंतिम चारंक और अधार से जुड़ा mobile नमा लिखेंगे OTP प्राप्त करेंगे तो आपके उस number पे OTP जाएगा OTP को verify करेंगे verify करते हैं friends इस परकार से जो देखिए मेरा जो है login हो जाएगा और यहाँ पे status में अभी under processing दिखा रहा है यानि message के तोर पे हमें मिल चुका है कि कुछ कमिया है कुछ खामिया है जब हम यहाँ पे login कर रहे हैं कमिया देखने के लिए कि क्या कमी है कुछ जो भी कमी है तो यहाँ पे अभी कुछ नहीं दिखा रहा है under processing दिखा रहा है ठीक है ना अब सरकार यहाँ पे यह क्या कर रही है 45 दिन से ज़्यादा हो चुका सरकार बोली थी कि 45 दिन के अंदर यहाँ साब साफ लिखा हुए आप देखेंगे ना आप होम पेज पे आएंगे इनके यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि 45 दिन के अंदर जो है आपके पैसे की जो है चीजों को सत्यापित कर लिया जाएगा और पैसे जो है मतलब आपको आगे प्रोसेस कराया जाएगा लेकिन यहाँ पे तो कमिया निकाली गई है कि आपके अप्लिकेशन के अंदर कुछ न कुछ कमिया है लेकिन जब लॉगिन किया जा रहा है तो कुछ कमिया यहाँ पे दिखाई ही नहीं दे रहा है अभी आप login करके देखेंगे तो under processing दिखा रहा है आप हमें comment box में बता सकते हैं कि क्या आपको इस तरह से message आया हुआ है और आपको भी इस तरह से दिखा रहा है कि under processing और message आ गया है कि मेरे आपके आवेदन में कुछ कमिया है तो ये क्या कर रही है सरकार मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है अभी जो है कुछ दिन पहले आप लोग आवेदन के सिदी देख रहे थे तो mostly लोग का जो है बीना रीजन का जो है stress आप reject हो गया था mostly लोग का और फिर जो है कुछ दिन बाद आपने चेक किया तो वो फिर से under processing चला गया ये क्या चल रहा है सरकार ये क् किया जा सकता है इसके रिगारी क्योंकि सरकार जो है यहां पे पोटल में बहुत ज़्यादा बदलाव कर रही है अभी नया आवेदन हो रहा है उसमें कई सारे option को हटा दिये गए समझ रहे ना तो यह उथल पुथल हो रहा है पोटल में इनका पोटल कभी भी सही नहीं हु कि कुछ कमिया है क्या कमिया है भाई अब बताओ तो सही और यह लोग बोलना कि लोग इन करके डिटल्स को चेक करिए लोग इन करने पर देखिए कुछ कमिया नहीं दिखा रहा है देख रहा है कुछ भी नहीं दिखा रहा है अब इसका क्या मतलब समझे तो आई होप आप कुछ दिन बाद आये कुछ इस परकार से ठीक है ना इस परकार से जो है option खूल के आये आपको in the future कि आप download करके देखिए कि क्या कमिया है यहाँ पर यह मैं पुराना दिखा रहा हूँ आप लोग को जब इस तरह से problem हुए थे कैसे लोगों को reject हुआ था इस तरह से download करने का option आ रहा था तो उसमय का मैं यह दिखा रहा हूँ आप इस परकार से देख सकते हैं download करने का option आएगा in the future में हो सकता है कि यह लोग कहीं update नहीं किये हो message भेज दिये हो login करने पर देखा जा रहा है कि under processing है और हो सकता है कि बात में download का section देखे कमिया को बताया जाए अब देखते हैं जो भी in the future जब भी कोई update आएगा मैं आप लोग को update दूँगा और आप लोग जो है कुछ निर्रे जरूर करिए कि इसके लिए क्या करना पड़ेगा तो कि सरकार जो है आप लोग को इसमें उल्जा के फसा के रखना चाह रही है समझ रहा है ना 45 दिन हो चुका अब सोचिए इनको पैसा भेजना चाहिए और पैसा इनोंने भेजा भी ना तो दसी लोगों को भेजा अब 10 लोग को भेज के ये लोग दिखा दिये कि हाँ हम पैसा भेज दियें बस इनलोग को वाहवाई चाहिए और कुछ नहीं चाहिए निउज बन गया कि पैसा सरकार ने भेज दिया बस और इससे कुछ ज़्यादा इनको नहीं चाहिए देख रहे ना तो ऐसा जो है सरकार कर रही है बहुती गलत बात है लोगों को फसा के रख रही है पैसा देना है तो सही से बताए कि पैसा हम दे देंगे इतने दिन के अंदर नहीं देना है तो साब साब लिख दे कि मेरा पोटल बंद हो गया वगरा वगरा जो भी है आई होप आप लोग समझे होंगे कोई भी अपडेट आएगा फ्यूचर में तो आप लोग अपडेट हम देंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जाहें